तो मुझे ऐसा लग रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू वालों को खुद ब खुद ये बात अनाउंस कर ही देनी चाहिए कि the rock royal rumble के अंदर आएंगे या फिर नहीं। So hello everyone and welcome back to new video. हम लोग डब्ल्यू डब्ल्यू के आने वाले premium live event royal rumble की तरफ बढ़ रहे हैं, जिसको होने में अब सिर्फ ना के बराबर कुछ ही दिन तो बाकी रह गए हैं। लेकिन जो हाइप बन रही है ना भाई royal rumble के लिए, वो नेक्स्ट लेवल की बन रही है। और उसका मेन रीजन ये है कि डब्ल्यू डब्ल्यू वाले कॉन्टिन्यूसली ड्रॉप कर रहे हैं the people champ the Rock के रिटर्न के र्यूमर, या फिर कह लो टीजर, या फिर ईस्टर एग, जो मर्जी कह सकते हो। और रिसेंट टाइम में डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऐसा कौन सा फिर से कांड कर दिखाया है जिससे मैं ये कह रहा हूँ कि भाई अब तो ऑफिशियली अनाउंस कर ही डालो, उसके बारे में बात करेंगे इस वाली वीडियो में। So without wasting any time let's begin this video. अब देखो, हम लोग ये बात तो जानते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू जहां पर भी अपना कोई बड़ा शो करवाते हैं, जैसे मान लो क्लैश एट the castle हो गया, या फिर कोई भी बड़ा शो हो गया, या फिर नॉर्मल डब्ल्यू डब्ल्यू का कोई प्रीमियम लाइव इवेंट भी होता है, डब्ल्यू डब्ल्यू उसके लिए एक मर्चेंडाइज स्टोर अवेलेबल करवाती है उस जगह के ऊपर। मान लो जहां पे भी हो रहा है, टेक्सास के अंदर हो रहा है, या फिर इस बार तो सैन एंटोनियो में हो रहा है टेक्सास के अंदर ही, तो वहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू वालों ने royal rumble के लिए अपना जो सुपर स्टोर है वो अनाउंस कर दिया कि भाई हम लोग छब्बीस जनवरी, सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस को एक मर्चेंडाइज स्टोर ओपन करने जा रहे हैं सैन एंटोनियो टेक्सास में। अब उसकी जो तीन मर्चेंडाइज का पहला ग्राफिक आया है सामने, वो ग्राफिक आप लोग देख पा रहे होगे। पहले ग्राफिक है royal rumble को लेकर, दूसरा ग्राफिक है royal rumble को लेकर लेकिन टेक्सास को लेकर, तीसरा है नॉर्मल royal rumble की जैकेट को लेकर। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि इसमें तो रॉक का एक खुद ब खुद टीजर है, वो है ब्रह्मा बुल। अगर आपको याद होगा the rock का एक निकनेम कह सकते हो डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर, काफी सारे the people champ the Rock है, इलेक्ट्रीफाइंग मैन है और the Brahma bull the Rock भी है। अब देखो यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू हमारे साथ मैं कह सकता हूँ डबल माइंड गेम खेल रही है, क्योंकि जो टेक्सास है वो एक बुल के लिए भी फेमस है, उनके काफी सारे जो you know sports event होते हैं या फिर जो स्पोर्ट्स टीम है उसमें जो बुल का साइन है वो यूज किया जाता है। तो अगर बाई सब लोग ये सोच रहे हैं कि भाई ये पूरे तरीके से the rock का टीज है, तो एज डब्ल्यू डब्ल्यू फैन हाँ ये पूरे तरीके से टीज है, लेकिन अगर by chance the Rock appear नहीं होते हैं ना, तो डब्ल्यू डब्ल्यू के पास तो ये बहाना होगा ना कि भाई देखो हमने कब कहा यार कि the rock आने वाले royal rumble के अंदर, वो बुल तो हमने इसलिए किया क्योंकि टेक्सास के अंदर होने जा रहा है, और जो बुल वाली चीज मैंने बताया टेक्सास के स्पोर्ट्स इवेंट्स के अंदर वो काफी कॉमन सी चीज है। लेकिन अगर डब्ल्यू डब्ल्यू फैन की तरह देखा जाए, अचानक से royal rumble का पोस्टर उतना इलेक्ट्रीफाइंग बना देना और अब बीच में भाई ब्रह्मा बुल को ऐड कर देना, उस पर डब्ल्यू डब्ल्यू का लोगो लगा होना, मैं सीरियसली बता रहा हूँ डब्ल्यू डब्ल्यू हार्ड वे में प्रमोट कर रही है कि the rock वापस आने वाले royal rumble के प्रीमियम लाइव इवेंट के अंदर, and we are finally getting it WrestleMania Roman Reigns versus the Rock for that universal title या फिर अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप। अब मुझे नहीं पता, मैं तो यही कह रहा हूँ कि डब्ल्यू डब्ल्यू वालों यार क्लियरली अनाउंस कर दो ना आएंगे या फिर नहीं, ताकि फैंस की बेचारों की कंफ्यूजन दूर हो। अब आपके हिसाब से जब डब्ल्यू डब्ल्यू इतने हार्ड तरीके से हमें विश्वास दिलाने में लगे कि भाई देखो the rock आ रहे, the rock आ रहे हैं, अगर बाय चांस the rock नहीं आते तो मुझे लग रहा है फैंस का गुस्सा एक अलग लेवल का निकलने वाला है। बाय the way आज की वाली वीडियो बस यही तक थी। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है फटाफट से इस वाली वीडियो को नीचे लाइक करो, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर नहीं हुए सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को कर देना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.